प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं B S C third year fifth sem की क्वांटम मैकेनिक्स और हमारा जो टॉपिक चल रहा है वह है डी ब्रोगली वेव इक्वेशन। पिछले लेक्चर में हमने डी ब्रोगली वेव इक्वेशन के फेवर में एक्सपेरिमेंटल एविडेंस जो प्रोवाइड किया था, डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, उसको पूर्ण किया था। आज हम बात करेंगे G.P. Thomson experiment की। पी थॉम्सन ने भी एक एक्सपेरिमेंटल एविडेंस प्रोवाइड किया डी ब्रोगली वेव इक्वेशन को। तो ये क्या है ये एक्सपेरिमेंट, आज हम इसे डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। तो किसी भी एक्सपेरिमेंट में मैंने आपको बात बताई हुई है, सिर्फ चार बातें हम लोग करते हैं। सबसे पहले उसके एम की बात करते हैं, फिर हम उसके अपरेटस क्या यूज किए, प्रोसीजर क्या है, थ्योरी क्या है और फिर कंक्लूजन। तो चलिए सबसे पहले एम क्या है इस एक्सपेरिमेंट का जो G.P. Thomson ने परफॉर्म किया था। एम आप पहले से ही जान चुके हैं, जो मैंने बता दिया है कि this experiment provide the experiment provide क्या प्रोवाइड करता है, experimental evidence to the de Broglie wave equation. Experimental evidence to de Broglie wave equation. ये देखिए अपरेटस। अब ये देखेंगे कि इस एक्सपेरिमेंट में हमने क्या-क्या चीजें यूज की हैं। बस आप मेरे साथ साथ डायग्राम बनाते रहिए, नोट्स बनाते रहिए और इसको समझते रहिए। चलिए, इसमें एक इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब होती है इस टाइप में, पहले वो ही देख लीजिए। ये देखिए मेरे साथ आप इस सिस्टम को, इस डायग्राम को देखते रहिए। देखिए प्यारे बच्चों, ये एक इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब है। इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब का मतलब हो कि अंदर से जो हवा है वो बिल्कुल निकाल दी गई है। लिख भी दीजिए इसको। और ये जो यहाँ ये जो स्क्रीन देख रहे हो, ये, ये हमारी फ्लोरोसेंट स्क्रीन है या फोटोग्राफिक प्लेट हम कह सकते हैं। ये फोटोग्राफिक प्लेट, ऐसे प्यारे बच्चों आप इसको लिख दीजिए। और यहाँ से देखिए, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन गन होती है।
evacuated glass tube ये है। और यहाँ पर देखिए एक फिलामेंट है, ये हमारा फिलामेंट है और ये डिस्चार्ज ट्यूब है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये, ये ग्रिड है, कैथोड का काम करेगा ये। जब हम इसे गर्म करेंगे तो इसके अंदर से आप देखेंगे कि ये ग्रिड है, देख लीजिए आप, ये फिलामेंट है और इसके अंदर ये एनोड्स हैं, इनको हम एनोड ए वन ए टू कह देते हैं, लाइक this. प्यारे बच्चों साथ साथ में नोट्स ज़रूर बनाते ये क्या है, क्योंकि एक बार एक साथ देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा। मैं क्या क्या कह रहा हूँ बस वो समझ लीजिए। मोटी सी बात है कि इसमें ये एक वैक्यूम डिस्चार्ज ट्यूब है ग्लास की इस फॉर्म में, जिसके इस, इस एंड पर एक फ्लोरोसेंट स्क्रीन लगी हुई है और या यूँ कहिए कि फोटोग्राफी प्लेट लगी हुई है, और इधर एक इलेक्ट्रॉन गन है, ये इलेक्ट्रॉन गन है। और इलेक्ट्रॉन गन का प्रोसीजर आप समझते हैं। इलेक्ट्रॉन गन जिस तरह से बंदूक से बुलेट निकलती है, ठीक वैसे ही इसमें से इलेक्ट्रॉन पैदा होते हैं। और ये इलेक्ट्रॉन इसमें से जब पैदा होते हैं लाइक this, तो क्योंकि हाई पोटेंशियल डिफरेंस इसमें लगा होता है, पोटेंशियल डिफरेंस बहुत हाई होता है। मैं इसको बाद में लिखूंगा भी, पहले आप इसको समझ लीजिए। लगभग दस हज़ार से साठ हज़ार वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस इन कैथोड और एनोड के बीच में लगाया जाता है, जिससे कि ये इलेक्ट्रॉन्स बहुत तेज़ी से एक्सेलरेट होते हैं। और यहाँ पर क्योंकि ये थोड़ा सा फैलाव होता है तो इसे एक नैरो बीम के रूप में किया जाता है। एक पिन होल से जो मेटल ब्लॉक में बना होता है उससे इसको पास किया जाता है। ये देखिए, ये मेटल ब्लॉक है, ये मेटल ब्लॉक है और इसके अंदर से जैसे ये है, इसके अंदर से एक पिन होल कर दें तो ये इलेक्ट्रॉन बीम जो है इसके अंदर से पास होती है। जब इसके अंदर से पास होती है तो वो एक नैरो बीम का रूप ले लेती है। इसको मैं लिखता भी जाता हूँ साथ साथ में। ये क्या है हमारे मेटल ब्लॉक। और फिर जो ये इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर आते हैं, एक फाइन गोल्ड फॉइल है प्यारे बच्चों, ये ये क्या है, गोल्ड फॉइल, मतलब सोने की बहुत ही पतली परत। और इसका साइज भी मैं बता दूं, मोटाई जो है लगभग टेन की पावर माइनस सिक्स सेंटीमीटर के करीब है, यानी कि लगभग जो है जो हमारी वेवलेंथ्स होती हैं उसकी ऑर्डर की होती है। और जैसे ही ये फाइन इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ स्ट्राइक करती है बहुत तेज़ी से, तो ये यहाँ स्केटर हो जाती है, या यूँ कहिए कि यहाँ डिफ्रैक्ट हो जाती है। और इसके अंदर से जब ये पास होती है तो यहाँ पर इस तरह से बैंड हो जाती है लाइक this. तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये इस तरह के डॉटेड फॉर्म में कुछ कोसेंट्रिक सर्कल्स हमें मिलते हैं। ये देखिए अलग अलग, ये आप बात देख सकते हैं लाइक this. इस तरह के कोसेंट्रिक सर्कल्स इस फोटोग्राफिक प्लेट पर डॉट्स की फॉर्म में हमें मिलते हैं। ये देखिए ये एंगल जो है ये थीटा है इस टाइप से, और ये चीज़ यहाँ हो रही है। और ये तो प्यारे बच्चों, एक बार मैंने आपको बता ही दिया है कि इस गोल्ड फॉइल से स्केटर होके ये हमारी फ्लोरोसेंट स्क्रीन पर स्ट्राइक करते हैं और वहाँ पर ये डॉटेड फॉर्म में कोसेंट्रिक सर्कल्स हमें मिलते हैं। और ये जस्ट वैसे ही होते हैं जो कि हमने पाउडर मेथड में जो लॉ पाउडर डिफ्रैक्शन पैटर्न हमें मिला था, ठीक वैसा ही। तो इसका मतलब है कि इनका यहाँ पर डिफ्रैक्शन हुआ। और आप जानते हैं डिफ्रैक्शन क्या होता है? डिफ्रैक्शन तो एक वेव फिनोमिना होता है ना, जबकि यहाँ क्या आ रहे हैं, यहाँ तो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, फिर भाई ये डिफ्रैक्शन क्या हुआ? तो उसके बाद g.p. thomson ने इसको दो तरीके से निकाला, एक वो ब्रैग्स कंडीशन लगा करके, एक डी ब्रोगली वेव इक्वेशन वाली जो वेवलेंथ है वो निकाल करके, और उन दोनों रिजल्ट्स को देखा कि वो दोनों एक दूसरे से एग्री कर रहे थे। तो चलिए अब हम धीरे धीरे इनके बारे में लिखते चले जाते हैं। अपरेटस आपको पता चल गया है, प्रोसीजर भी थोड़ा सा आपको पता चल गया है, तो अब हम इनके बारे में लिखते रहते हैं, यानी कि इसका प्रोसीजर क्या है। देखिए प्यारे बच्चों, about ten thousand to sixty thousand volt potential difference is applied between anode and cathode. देखिए मेरे साथ साथ आप लिखते रहिए। इन एनोड और कैथोड के बीच में इतना हाई पोटेंशियल डिफरेंस लगाया। The electrons produce from the cathode, electron कहाँ से पैदा होते हैं? कैथोड से पैदा होते हैं। इसको इस फिलामेंट से हम गर्म करते हैं, हीट करते हैं, और हाई पोटेंशियल डिफरेंस लगाया हुआ है, जिससे जो इलेक्ट्रॉन्स इस कैथोड से पैदा होते हैं वो एक्सेलरेट करते हैं, यानी कि the electrons produced from cathode is accelerated. जो मैं कहा है ना बस वही लिख रहा हूं। देखिए आप इलेक्ट्रॉन के पीछे पीछे जाइए, यहाँ हमने पोटेंशियल डिफरेंस लगाया इलेक्ट्रॉन गन में और इस कैथोड से इलेक्ट्रॉन पैदा हुआ। अब वो इलेक्ट्रॉन क्योंकि एनोड और कैथोड के बीच में हाई पोटेंशियल डिफरेंस लगा हुआ है तो ये एक्सेलरेट होगा, मैंने वही लिख दिया। जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन जहाँ जहाँ जा रहा है हम उसके पीछे पीछे उसके बारे में लिखते जा रहे हैं, बस और कुछ नहीं है। कैथ इज एक्सेलरेटेड अंडर, ये देखिए under high Potential difference. अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, these electrons get narrowed on passing through this hole of the metal block. ये देखिए, these electrons, अब इन इलेक्ट्रॉन्स को हम कहां से गुजारेंगे? इस होल से, जो मेटल ब्लॉक का होल है ना उसमें से। These electrons becomes in form of narrow beam on passing through hole of metal block. इस मेटल ब्लॉक से पास करके एक फाइन बीम के रूप में हमने इसको कन्वर्ट कर लिया। फिर क्या हुआ, यही बीम जो इलेक्ट्रॉन्स की थी इस गोल्ड फॉइल पर स्ट्राइक होते, इंसिडेंट होते हैं। यहां तक पहुंच चुके हम। Now the beam of electrons strike on gold foil. इस गोल्ड फॉइल पर जिसका थिकनेस जो है बहुत ही कम है, उस पर ये स्ट्राइक करती है, जैसा कि आप देख रहे हैं, एंड गेट स्केटर। और क्या होती है? स्केटर हो जाती है, एंड गेट स्केटर। मतलब बहुत मुश्किल नहीं है, बस जैसे जैसे कुछ हो रहा है हम बस वही लिख रहे हैं। And gets scattered. The scattered electrons incident on the fluorescent screen or photographic plate. The scattered electrons strike on photographic plate. ये देखिए प्यारे बच्चों, आप लिखते जा रहे हैं ना, यहां इस फोटोग्राफिक प्लेट पर ये स्ट्राइक करेगा। और जब इस फोटोग्राफिक प्लेट को डेवलप किया गया तो हमने देखा कि हमें बहुत सी कोसेंट्रिक डॉट्स की फॉर्म में रिंग्स मिल रही हैं। ये देखिए, मैं लिख देता हूं, When this photographic plate is developed, then a number of a number of concentric circular rings are observed.
डिफ्रैक्शन पैटर्न। जब हमने पाउडर मेथड को डिस्कस किया था वहाँ बताया था, तो वहाँ जो पैटर्न मिलता है कोसेंट्रिक का बिल्कुल जस्ट वैसा ही मिला था। बट डिफ्रैक्शन क्या है? Diffraction is the wave phenomena. और इसका मतलब है कि ये किन वेव्स का डिफ्रैक्शन हुआ है? यहाँ तो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये उन वेव्स का डिफ्रैक्शन हुआ है जो इन इलेक्ट्रॉन्स के साथ एसोसिएट थी जब ये इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे थे, और उन्हें हम डी ब्रोगली वेव कहते हैं। आप मेरे साथ इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम आगे इस प्रोसीजर को लिखते हैं। G.P. Thomson calculated the wavelength of the waves which are associated with the moving electrons in two ways. In two ways. उन्होंने दो कौन कौन सा है? पहला देखिए, एक तो यूजिंग ब्रैग्स लॉ, ब्रैग्स लॉ को यूज करके। ब्रैग्स लॉ में हम कैसे निकालते हैं कि lambda is equal to two D sine theta, ये ब्रैग्स लॉ है हमारा। डी इंटरएटॉमिक डिस्टेंस 0.91 एंगस्ट्रॉम हम जानते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर ये जो पोर्शन है ना, इसको मैं एक बार यहाँ लिख देता हूँ। जैसे ये ये वाला पॉइंट है हमारा ओ और ये थीटा है, ये बहुत ही कम है एंगल, और ये इस कोसेंट्रिक रिंग का रेडियस है जो हम एक्सपेरिमेंट के द्वारा ऑब्जर्व कर सकते हैं। और ये ये हमारी गोल्ड फाइल है और उस गोल्ड फाइल के बीच की इस डिस्टेंस को हम कैपिटल डी मान लेते हैं, जो हम measure in triangle O P Q. अब आप मुझे बताइए क्या टेंजेंट थीटा कितना होता है? Tangent theta is equal to perpendicular upon base, यानी कि ये आर बाई थीटा होता है। अच्छा, इसको मैं साइन थीटा भी कह देता हूँ। क्यों? आप जानते हैं कि जब थीटा की वैल्यू कम होती है, जैसे साइन जीरो जीरो होता है, टेंजेंट जीरो जीरो होता है, तो एंगल भी बराबर और ये भी बराबर, इसको मैं थीटा भी कह सकता हूँ। और ये लगभग कितना आ जाएगा? आर बाई डी। वही देखा टेंजेंट थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये हो गया है। और अब साइन थीटा के स्थान पर अगर हम आर बाई डी रख दें तो ये इक्वेशन हमें क्या देता है? ये देखिए, lambda is equal to Two D R by D. ठीक है प्यारे बच्चों, ये देखिए अब यहां पर आपको क्या नहीं पता, ये जो आर है ये रेडियस ऑफ this concentric जो रिंग हमने की थी, चुनाव किया था जिस पर, उसके रेडियस है। डी क्या है, ये हमारी ये गोल्ड फॉइल और फ्लोरोसेंट स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस है। और एक यही result de Broglie wave equation से भी निकाला, यानी कि दूसरा मेथड जो वेवलेंथ निकालने था वो using de Broglie wave equation, और वो इक्वेशन को बारे में मैं आपको पहले भी बता दिया है, वो है ये एच अपॉन एम वी, और कितने हाई पोटेंशियल डिफरेंस पर ये इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट कर रहा है। इलेक्ट्रॉन के बारे में मैंने बताया था 12.27 डिवाइड बाई, यानी कि इसको इस फॉर्म में भी हमने कन्वर्ट कर दिया था 27 डिवाइड बाई we इतने एंगस्ट्रॉम यूनिट। इस इक्वेशन को यूज करके भी यही वेवलेंथ निकाली, लेकिन जब इन दोनों रिजल्ट्स को देखा गया तब पता चला कि ये तो दोनों एक दूसरे के बिल्कुल क्लोज हैं। एक तो हमने एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट की, एक हमने डी ब्रोगली वेव इक्वेशन की सहायता से कैलकुलेट की, and this two results are in close agreement with each other within experimental error. दोनों बिल्कुल बराबर बराबर थी, एक ही जैसी थी। तो इसका मतलब, जबकि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन पार्टिकल नेचर के होते हैं, जबकि यहाँ जो डिफ्रैक्शन हुआ था वो हमने ब्रैग्स कंडीशन यूज की थी जो कि डिफ्रैक्शन फिनोमिना है, और इसका मतलब ये हुआ कि ये जो डी ब्रोगली वेव है which are associated with the electrons behave like the wave, यानी कि electrons have the wave character also. और ये एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई कर दिया g.p. thomson ने, और तभी उनको 1929 में जो है उन्हें डी ब्रोगली को डी ब्रोगली वेव इक्वेशन के लिए नोबेल प्राइज मिला था। यानी कि मैं ये लिख सकता हूँ दी विद ईच अदर, एक दूसरे को ये डिफ्रैक्शन पैटर्न जो कि वेव करेक्टरिस्टिक्स पर आधारित है, वेव नेचर के को प्रूव करता है, और एक हमने डी ब्रोगली से रिजल्ट निकाला, this two results are in close agreement with each other, तो this verify the wave character of the moving electrons. ये रिजल्ट्स भी हो गया, कंक्लूजन भी कह सकता, this verify experimentally the wave nature Wave nature of electrons. तो प्यारे बच्चों, इस तरह से g.p. thomson ने एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा डी ब्रोगली वेव इक्वेशन के फेवर में एक एक्सपेरिमेंटल एविडेंस प्रोवाइड कर दिया। और आपके एग्जाम्स में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि discuss the G.P. Thomson experiment to provide the experimental evidence to de Broglie wave equation, तो इस तरह से ही करना है, कोई बहुत मुश्किल नहीं, मैं पहले ही बता दिया आपको, सिंपल सी बात है। सबसे पहले g.p. thomson ने एम बताया, वो पहले ही जानते हैं कि वो एक्सपेरिमेंटल एविडेंस प्रोवाइड करता है। फिर ये जो अपरेटस यूज़ किए उसके बारे में बताया, फिर प्रोसीजर था, कुछ थ्योरी थी वो डिस्कस किया, यानी कि एक ही रिजल्ट को दो तरीके से निकाला। एक उन्होंने डिफ्रैक्शन फिनोमिना यूज करके ब्रैग्स कंडीशन और एक्सपेरिमेंटल कुछ रिजल्ट्स मिले थे उसकी सहायता से, दूसरा डी ब्रोगली वेव इक्वेशन को यूज करके और वो रिजल्ट निकाला, और दिस टू रिजल्ट्स एक दूसरे से काफ़ी क्लोज थे विद इन एक्सपेरिमेंटल एरर। तब उन्होंने कहा कि इसका मतलब सीधा सा है कि डी ब्रोगली वेव इक्वेशन है वो एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड है, यानी कि बिल्कुल सेम और सही रिजल्ट्स हैं, और इलेक्ट्रॉन्स जो कि पार्टिकल होते हैं they also behave like the wave, they have the wave character also. तो प्यारे बच्चों ये हुआ। अब हम नेक्स्ट जो है हमारा आर्टिकल रहेगा फेस वेलोसिटी और ग्रुप वेलोसिटीज पर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आप अपने इन चैनल्स के साथ जुड़े रहें, IC Sir Physics और फिजिक्स बाई IC Sir, इनमें ये लेक्चर्स अपलोड होंगे। आपको ये कैसे लगते हैं इनको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर ले। कई बच्चे नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों। एक लाइक का बटन नीचे होता है, अगर अच्छा लगा तो अपनी इंप्रेशंस को, अपनी भावनाओं को व्यक्त आप लोग कर सकते हैं, और कुछ अच्छा नहीं लगा तो फिर कमेंट्स में जाइए, वहाँ पर आप बताइए अच्छी अच्छी बातें, ताकि हमें मोटिवेशन मिले और आपके लिए और इफ़ेक्टिवली आगे के जो वीडियोज़ हैं, जो आपके एग्ज़ाम्स, यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स और आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं, उनके लिए हम और अच्छी तरीके से वीडियोज़ आपके लिए और लेक्चर दे सकें। प्यारे बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद।